और ये ये मैं हूँ इस वाक्त चैट्सकेट सेस्टी में यहां की बिल्डिंग है और ये पुरानी बिल्डिंग है वो भी आपको दिखाती हूँ वो जो पुरानी बिल्डिंग दिख रही ना वो वो मेरे पापा की जबाने की बिल्डिंग है मतब मेरी पैदाईश नहीं थी तब कि वो बिल्डिंग है और यहां पर जो इतने लोग रहते हैं मुंबई में चर्च गेट पर तो लोग कमेंट करिए क्योंकि मैं इस वक्त यहीं पर हूँ और मैं यहां पर आई थी किसी काम के वज़े से और शूट भी करने बट मैं शूट नहीं कर पा रही हूँ विकोज लाइट कम हो चुकी है और मैं किसी काम से आई थी वहां थोड़ा मेरे लेट को गया ऐसे तो मैं दूबार पहले भी आ चुकी हूँ अगर यहां से कोई है तो मुझे कमेंट करेए क्योंकि फिलहाल में यहीं है और वो छोटा सा जो एक मिनट वो जो मंदिर दिख रहा है छोटा सा वो आई तिंक मेरी तो पैदा इसके पहले का सब कहते हैं कि यह वो जो दिख रहा है सब कहते हैं कि यह जब पता नहीं कौन सा काल था कि क्या था मतलब जब हमारी हमारा देस आजाद नहीं होता तब का है आई तुम वह भी लिंक बहुत पुराना है बहुत पुराना तब ऐसी जगेहों पर रहना चाहिए देखो लगता है कि हां अच्छो मतलब बहुत अच्छा लगता है और यहां पर काफी आउट उप कंट्री के लोग भी आते घुमने के लिए जैसे हमारे लिए दुबाई जाना होता है वैसे ही दुबाई के लोग यहां पर आते हैं घुमने के लिए जो की हमारे इंडिया को देखते हैं हमारे इंडिया को प्यारत करते हैं क्योंकि हमारा इंडिया जो है वो बहुत ही प्यारा देश है और इंडिया से बड़ा तो कोई देश रखता ही नहीं है और आप लोगों को बस लाइब देखते रही है बस जादा नहीं मुझे से दो मिनिट और होंगी क्योंकि मुझे लग रहा है कि अभी यहाँ पर कुछ इतनी खास चीजे नहीं रही हैं कि जो भी मैं नहीं आपको दिखा पाई हूँ जो मझे प्यारा लगता था वो मैंने आप को दिखा दिया बाकि तो लोग जो मुमबई में रते मूं के लिए तो है कि यह चीजें भी को यहां पर देखो क्या लिखा। कुछ सु लिखा है मुमबई महानगर पालिका मुख्याल है कितना प्यारा लग रहा है इस प्रतिभा मौरिया ऑजू प्रतिभा जी अगर आप मुंबई में तो आज़ए सिष्टी गुमते हैं यहां पर वैसे सच कहुँ तो मुझे घुमना पसंद नहीं है पहले नंबर सब अक्सर लोग घुमते हैं बट मुझे घुमना बिल्कुल पसंद नहीं है बस में हाथी तिलते रहते हूँ नाइस अप उंबे से हो क्या